दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, नहीं रहे देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत का हेलीकॉप्टर क्रैश में निधन, पत्नी मधुलिका समेत तेरह लोगों की मौत। जी हां, जनरल बिपिन रावत अब नहीं रहे। वे देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस थे। तमिलनाडु के कुन्नूर में बुधवार दोपहर करीब बारह बजे बीस मिनट पर उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया था। उसमें जनरल रावत की पत्नी मधुलिका रावत समेत सेना के चौदह लोग सवार थे। इस हादसे में तेरह लोगों की मौत हो गई है, जबकि एक के घायल होने की खबर है। तो वहीं सीडीएस बिपिन रावत के निधन पर देश में दौड़ी शोक की लहर, राष्ट्रपति व पीएम सहित कई हस्तियों ने जताया दुख। जानिए किसने क्या कहा। जी हां, जनरल बिपिन रावत के दुखद मौत के बाद पूरे भारत में शोक की लहर दौड़ गई। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और कांग्रेस नेता राहुल गांधी समेत बड़ी हस्तियों ने शोक व्यक्त किया। वहीं बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने भी संवेदनाएं व्यक्त की। राष्ट्रपति कोविंद ने जनरल रावत के निधन पर शोक व्यक्त किया। उन्होंने ट्विटर पर कहा, जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी मधुलिका जी के असामयिक निधन से स्तब्ध और व्यथित हूँ। देश ने अपने सबसे बहादुर सपूतों में से एक को खो दिया है। वहीं पीएम मोदी ने जनरल रावत के निधन पर कहा, जनरल बिपिन रावत एक उत्कृष्ट सैनिक थे, एक सच्चे देशभक्त। उन्होंने हमारे सशस्त्र बलों और सुरक्षा तंत्र के आधुनिकीकरण में बहुत योगदान दिया। वहीं अमित शाह ने शोक व्यक्त करते हुए ट्विटर पर कहा, देश के लिए एक बहुत ही दुखद दिन, क्योंकि हमने अपने सीडीएस जनरल बिपिन रावत जी को एक बहुत ही दुखद दुर्घटना में खो दिया है। वह सबसे बहादुर सैनिकों में के एक थे। उन्होंने अत्यंत भक्ति के साथ मातृभूमि की सेवा की है। इसके अलावा राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए कहा, मैं जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी के परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं। यह एक अभूतपूर्व त्रासदी है और इस कठिन समय में हमारी संवेदनाएं उनके परिवार के साथ है। अपनी जान गंवाने वाले अन्य सभी लोगों के प्रति भी हार्दिक संवेदना। इस दुख की घड़ी में भारत एक साथ खड़ा है। अगली बड़ी खबर, जारी हुई रेलवे ग्रुप डी भर्ती की परीक्षा तिथि, देखिए शेड्यूल। जी हाँ, रेलवे ग्रुप डी भर्ती परीक्षा 23 फरवरी 2022 से विभिन्न चरणों में शुरू होगी। परीक्षा की अभ्यर्थी वार शहर व तिथि की डिटेल एग्जाम डेट से 10-10 दिन पहले जारी की जाएगी, जबकि एडमिट कार्ड परीक्षा तिथि से 4-4 दिन पहले जारी किए जाएंगे। एससी और एसटी वर्ग के उम्मीदवार अपनी ट्रेवल अथॉरिटी भी परीक्षा तिथि से 10 दिन पहले ही डाउनलोड कर सकेंगे। रेलवे की इस भर्ती में ग्रुप डी की एक लाख तीन हजार वैकेंसी भरी जाएगी। ग्रुप डी पदों पर भर्ती के लिए एक करोड़ पंद्रह लाख लोगों ने आवेदन किया था।
अगली बड़ी खबर, लालू परिवार में क्रिश्चियन दुल्हन तेजस्वी यादव आज दिल्ली में सगाई करेंगे। परिवार और पार्टी के चुनिंदा लोग ही होंगे शामिल।
जी
लालू यादव के छोटे बेटे और बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की शादी पक्की हो गई है। आज वह दिल्ली में सगाई करेंगे। यह कार्यक्रम दिल्ली में होगा और इसमें परिवार व पार्टी के चुनिंदा लोग ही शामिल होंगे। यह भी चर्चा है कि उनकी होने वाली दुल्हन ईसाई फैमिली से है। हालांकि अभी इन सब की आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है।
आप
आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव लगातार अस्वस्थ चल रहे हैं। वे चाहते हैं कि तेजस्वी के हाथ जल्द से जल्द पीले हो और परिवार में खुशियां हो। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब पड़ेगी कड़ाके की ठंड। पटना के मौसम वैज्ञानिकों ने जारी किया पूर्वानुमान। जी हां, बिहार के मौसम में अगले 24 घंटों में बदलाव के आसार है। इस दौरान पूर्वी हवा के प्रवाह में परिवर्तन होगा। पूर्वी हवा की जगह प्रदेश में उत्तर पश्चिम हवा का असर बढ़ेगा। प्रदेश के पूर्वी भाग में एक या दो स्थानों पर हल्के व मध्यम स्तर के कोहरे के साथ न्यूनतम तापमान में भारी गिरावट देखने को मिलेगी। इससे प्रदेश में ठंड का असर बढ़ेगा। मौसम विज्ञानियों के अनुसार प्रदेश में अगले चार से पाँच दिनों में न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस गिरावट के आसार हैं। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र विकसित होने व चक्रवात जवाद के प्रभाव से प्रदेश के मौसम में बदलाव देखा गया है। अगली बड़ी खबर, दसवें चरण के पंचायत चुनाव में तिरसठ दशमलव नब्बे प्रतिशत वोटिंग, मतदान में महिलाएं एक बार फिर पुरुषों से आगे। जी हाँ, छिटपुट घटनाओं के बीच बिहार पंचायत चुनाव के दसवें चरण का मतदान कल संपन्न हो गया। सुबह सात बजे से शाम पाँच बजे तक मतदान हुआ। कुल तिरसठ दशमलव नब्बे प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। गया में सबसे अधिक पचहत्तर दशमलव छिहत्तर प्रतिशत वोटिंग हुई। पुरुषों की तुलना में महिलाओं की भागीदारी अधिक देखी गई। आपको बता दें कि उनसठ दशमलव दस प्रतिशत पुरुष और अड़सठ दशमलव उनहत्तर प्रतिशत महिला वोटरों ने अपना मताधिकार का प्रयोग किया। पिछले कई चरणों की तरह इस बार भी महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर मतदान में हिस्सा लिया। बड़ी खबर, बीएसएससी प्रथम इंटर स्तरीय काउंसलिंग की डेट घोषित, हर अभ्यर्थियों को लानी होगी पेन ड्राइव। जी हां, बिहार कर्मचारी चयन आयोग की प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा के लिए 14 दिसंबर से काउंसलिंग आरंभ होगी। इस परीक्षा के माध्यम से राज्य के बयालीस विभागों में तेरह हजार एक सौ बीस पदों पर नियुक्ति होनी है। 14 से 24 दिसंबर तक काउंसलिंग एएन कॉलेज के नए परीक्षा भवन में आयोजित की जाएगी। इसके लिए चौदह हजार चार सौ दस उम्मीदवारों का चयन किया गया है। आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने विस्तृत जानकारी दी है। काउंसलिंग में अभ्यर्थियों को समय से एक घंटा पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। काउंसलिंग में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए आयोग की ओर से वेबसाइट पर तिथिवार एवं पालीवार सूची जारी कर दी गई है। आयोग ने अभ्यर्थियों को स्पष्ट किया है कि विविध प्रपत्र एक तथा वंचित प्रमाण पत्र की मूल प्रति की स्कैन कॉपी पीडीएफ के रूप में पेन ड्राइव में सेव करके लानी है। पेन ड्राइव में अपने रोल नंबर से फोल्डर बनाकर सेव करके काउंसलिंग के समय अभ्यर्थी जमा कराएंगे।
आयोग की ओर से पेन ड्राइव से कॉपी कर उसे वापस कर दिया जाएगा। इस पेन ड्राइव में संबंधित प्रमाण पत्रों के अतिरिक्त कोई डाटा नहीं रखना है। बड़ी खबर, पाँच साल बाद बिहार लौटे आईपीएस शिवदीप लांडे। जी हाँ, पाँच साल बाद आईपीएस शिवदीप लांडे वापस बिहार लौट गए हैं। वे फिलहाल महाराष्ट्र में एटीएस में डीआईजी के पद पर है, लेकिन अब फिर से बिहार में ही काम करेंगे। वे पटना में दो बार सिटी एसपी के पद पर रह चुके हैं। इसके अलावा रोहतास अररिया जिले में एसपी के पद पर काम कर चुके हैं। मंगलवार के देर शाम पटना पहुंचने के बाद उन्होंने एयरलाइंस कंपनी जेट की व्यवस्थाओं में खामियों के संबंध में सोशल मीडिया अकाउंट पर एक पोस्ट डाला। इसमें उन्होंने यह लिखा कि स्पाइस जेट के मुंबई से पटना आने वाली फ्लाइट संख्या एस जी नौ सौ तेईस के दुर्भाग्यपूर्ण और निराशाजनक व्यवस्था को महसूस किया। आईपीएस शिवदेव लांडे ने सवाल उठाया कि बिना किसी घोषणा के आप इतने बिहारी यात्रियों को यूं एक बंद डिब्बे में कैसे कैद कर सकते हैं? क्या ऐसा आप अन्य राज्यों के यात्रियों के संग कर सकते हैं? जब हम कुछ बिहारियों ने अपनी आवाज़ उठाई तो एयरलाइंस मैनेजमेंट को फ्लाइट को पटना के लिए उड़ान भरने का आदेश देना पड़ा। अगली बड़ी खबर, राज्य के स्कूलों में 21 दिसंबर से क्रिसमस की छुट्टी, 3 जनवरी से क्लासेस शुरू। जी हां, शहर के स्कूलों में 21 दिसंबर से क्रिसमस की छुट्टियां बच्चों को दे दी जाएगी। छुट्टी के बाद 2 या 3 जनवरी से पढ़ाई दोबारा शुरू होगी। हालांकि छुट्टी के बाद क्लास ऑफलाइन मोड में होगी या ऑनलाइन मोड में, यह परिस्थिति के अनुसार स्कूल फैसला लेंगे। स्कूलों में फिलहाल कोरोना के नए वेरिएंट और लोगों में उसके डर को देखते हुए क्लास संचालित करने को लेकर मीटिंग की जा रही है। अब स्कूल में अभिभावक भी ऑनलाइन क्लास शुरू करने को लेकर स्कूल प्रबंधकों से रिक्वेस्ट करने लगे हैं। बड़ी खबर, सीबीएसई सत्र 2021-22 के लिए कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के छात्रों के रजिस्ट्रेशन 15 दिसंबर से शुरू होंगे। जी हाँ, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने बुधवार 8 दिसंबर 2021 को एक आधिकारिक नोटिस जारी कर बताया कि सत्र 2021-22 के लिए कक्षा 9 और ग्यारहवीं के छात्रों का पंजीकरण 15 दिसंबर 2021 से शुरू होगा। पंजीकरण लिंक सीबीएसई की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा। जिन विद्यार्थियों ने कक्षा 8वीं और 10वीं की परीक्षा पास की है वे अपना पंजीकरण करा सकते हैं। बड़ी खबर, सासाराम से आरा के रास्ते पटना की दूरी महज ढाई घंटे में होगी पूरी, 3500 करोड़ से बनेगी फोर लेन। जी हाँ, सासाराम आरा से पटना आने जाने वालों के लिए अच्छी खबर है। अभी सासाराम से पटना के सफर में पाँच से छह घंटे लगते हैं, लेकिन अगले कुछ सालों में यह दूरी महज ढाई घंटे की रह जाएगी। अगर सब कुछ सही रहा तो नए साल 2022 के अंत तक पटना से आरा होते हुए सासाराम जाने के लिए फोर लेन सड़क का निर्माण शुरू हो जाएगा। इसकी प्रक्रिया तेज हो गई है। भोजपुर जिले में जमीन अधिग्रहण की प्रारंभिक कार्रवाई पूरी कर ली गई है। पंचायत चुनाव के बाद यानी 31 दिसंबर तक तैयार रिपोर्ट को एनएचआई के पटना कार्यालय भेज दी जाएगी। फोर लेन के लिए 40 गांवों की कुछ कुछ जमीन ली जाएगी। विभाग के अनुसार सड़क निर्माण के लिए 40 गांवों के एक सौ चौसठ दशमलव सात सौ सैंतालीस हेक्टेयर जमीन ली जाएगी।
बड़ी खबर, बिहार में अब मालिक नहीं कर सकेंगे कामगारों का शोषण, उनकी सुरक्षा करेगा यह विशेष बोर्ड। जहां राज्य के निबंधित कारखानों में काम करने वाले कामगारों की सुरक्षा के लिए विशेष बोर्ड बनेगा। श्रम संसाधन विभाग की ओर से बनाई जाने वाले राज्य सलाहकार बोर्ड में कई विभागों के सचिव के अलावा कंपनी व यूनियन के भी प्रतिनिधि मौजूद रहेंगे। यह बोर्ड राज्य के निबंधित कारखानों में काम करने वाले कामगारों की न केवल आर्थिक बल्कि सामाजिक सुरक्षा पर भी नजर रखेगा। आपको बता दें कि राज्य के 8000 से अधिक निबंधित कारखानों में सवा दो लाख से अधिक कामगार काम कर रहे हैं। इन कामगारों की व्यावसायिक सुरक्षा के साथ ही सामाजिक और स्वास्थ्य की सुरक्षा के लिए बोर्ड का गठन होगा। बड़ी खबर, भोजपुरी स्टार खेसारी लाल यादव पर लटकी गिरफ्तारी की तलवार, अदालत से गैर जमानती वारंट जारी, चेक बाउंस के मामले में एक्शन। जी हां, भोजपुरी स्टार खेसारी लाल यादव की परेशानी बढ़ सकती है। छपरा के न्यायिक दंडाधिकारी प्रथम श्रेणी सविशेष न्यायिक दंडाधिकारी संजय कुमार सरोज की अदालत ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है। उन पर जमीन खरीदने के बाद रुपये नहीं देने का आरोप है। चेक बाउंस होने के बाद उनके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी। कई तारीखों में पेशी पर नहीं आने के बाद उनके खिलाफ अब गैर जमानती वारंट जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर, रोहित शर्मा होंगे टीम इंडिया के नए वनडे कप्तान, विराट सिर्फ टेस्ट में करेंगे कप्तानी। जी हां, साउथ अफ्रीका दौरे के लिए टीम इंडिया के टेस्ट टीम का ऐलान कर दिया गया है। इसी के साथ ही रोहित शर्मा को नई जिम्मेदारी दे दी गई है। वो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के बाद टीम इंडिया के नए वनडे कप्तान बन गए हैं। विराट कोहली से वनडे कप्तानी वापस ले ली गई है। ऑल इंडिया सिलेक्शन कमेटी ने बुधवार को यह फैसला लिया है। रोहित शर्मा को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद टीम इंडिया का नया टी ट्वेंटी कप्तान बनाया गया था। रोहित को 2023 वनडे वर्ल्ड कप तक टीम इंडिया का कप्तान बनाया गया है। और अंत की बड़ी खबर, यूजी पीजी कोर्सेज के लिए आगे बढ़ी आवेदन की तारीख, जाने कब तक भर सकते हैं फॉर्म। जी हाँ, Indira Gandhi national open university जुलाई प्रवेश 2021 के लिए आवेदन की तारीख 12 दिसंबर 2021 तक बढ़ा दी गई है। सेमेस्टर आधारित कोर्सेज को छोड़कर अंडर ग्रेजुएशन और मास्टर डिग्री कोर्सेज के लिए आवेदन की तारीख बढ़ा दी गई है। उम्मीदवार यूजी पीजी कोर्सेज के लिए इग्नू की आधिकारिक साइट IGNOU dot A C dot in के जरिए आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारतीय क्रिकेट टीम में कौन से खिलाड़ी को कप्तान होना चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।